हेलो भाई, तो स्वागत है आप सबका Fantasy4Life के यूट्यूब चैनल पर। बात करने वाले देखो भाई अपने लाए आज के लिए बिग बैश का जो डबल हेडर है। अब डबल हेडर है तो पहला मैच यहाँ से सुबह सुबह होने वाला है, वैसे ही साढ़े दस बजे तकरीबन, दस तीस या दस पैंतालीस एग्जैक्ट डेडलाइन यही कुछ है। अब क्या आज के लिए प्रेडिक्शंस रहती है, पहले भी इन दोनों टीम्स के बीच में मैच हुआ था, अभी रिवर्स फिक्सचर है ये, मतलब दोबारा हो रहा है इस सीज़न में। एक बार ऑलरेडी जो है ब्रिस्बेन हीट Perth Scorchers को उनके होम ग्राउंड में हरा चुकी है। आज है पर्थ के होम ग्राउंड में मैच, जहां पर पर्थ को हराना भाई थोड़ा सा मुश्किल रहता है। तो आज ब्रिस्बेन हीट की जो वो अभी तक की एक विनिंग स्ट्रीक उनकी चल रही है कि वो इस सीज़न हार ही नहीं रहे हैं, तो क्या उनको पहली हार मिलेगी अब, या फिर पर्थ यहाँ से जीत कर क्वालिफाई कर जाएगी टॉप फोर के लिए? क्या कुछ प्रेडिक्शंस रहती है, सारी चीज़ें करने वाले डिस्कस, तो वीडियो को आखिर तक देखना और साथ साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ तो फटाफट से वो भी कर लो, क्योंकि अपन देखो साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी हुए, इंटरनेशनल मैचेस हुए, अभी I L T twenty भी नाइनटीन ऑफ जनवरी से स्टार्ट हो रहा है, बिग बैश हुआ, बहुत सारे मैचेस कवर कर रहे हैं और अच्छे मैचेस हैं, तो मौका मत गवाओ, फटाफट से सब्सक्राइब कर लो और साथ साथ बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस करना। एंड Telegram Channel भी आप ज्वाइन कर सकते हो जिसका लिंक है डिस्क्रिप्शन में, साथ साथ फर्स्ट कमेंट में भी, क्योंकि वहाँ पर भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं या मैं बोल सकता हूँ गिव अवेज है, वो शेयर करते हैं, तो मिस नहीं करने। अभी चलते हैं ज़रा अपने मैच के ऊपर। तो टेन थर्टी है इस मैच की हेडलाइन और पर्थ स्टेडियम में होगा ये मुकाबला, मतलब पर्थ का रहेगा होम ग्राउंड। अब अगर इस ग्राउंड की मैं बात करूं तो भाई यहाँ पर बहुत ज़्यादा वैसे फ़र्क पड़ता नहीं है, टीम चेज़ करती है, टीम बैटिंग फर्स्ट करती है, जो अच्छा खेलता है वो यहाँ पर विन कर जाता है। Thirty three matches seventeen batting first ने, सोलह जीते बैटिंग सेकंड ने, वन सिक्सटी फोर यहाँ पर एवरेज स्कोर है। तो एक बहुत कम स्कोरिंग वाला ग्राउंड भी नहीं रहा है या बहुत ज़्यादा वाला भी नहीं रहा है, दोनों चीज़ें हैं। देखो एक पिछले में सीज़न का मैच है फोर्थ ऑफ फेब का, ब्रिस्बेन हीट ने वन सेवेंटी फाइव बनाए थे और स्कॉचर्स ने वन सेवेंटी एट बना दिए थे, ठीक है। इन्हीं दोनों टीम्स के बीच में हुआ था ये मैच, जहां पर स्कॉचर चेज करके जीत गई थी। और एक चीज़ आप नोटिस करोगे, इस ग्राउंड पर स्पिन के विकेट्स नहीं आते, ठीक है। ज़ीरो विकेट पिछले मैच में, उससे पहले वाले मैच में सिर्फ दो विकेट थे, उससे पहले वाले मैच में सिर्फ एक विकेट, और इवन पिछले सीजन का जो ये लास्ट मैच था इस ग्राउंड पर, उसमें भी सिर्फ एक ही विकेट स्पिन का था। भाई टोटल अगर आप अंदाज़ा लगाओ चवालीस विकेट है पेस के, जबकि चार ही विकेट है स्पिन के, ठीक है। तो स्पिनर्स यहाँ पर बहुत ज़्यादा काम में नहीं आते हैं। हाँ, कभी कभार एस्टन एगार जैसे स्पिनर रहते हैं जो भाई एक ही स्पिन होगा, एक ही स्पिनर होगा जो दो विकेट ले जाएगा या तीन विकेट ले जाएगा, वो इकलौता। ऐसा भी नहीं कि दो तीन स्पिनर में एक एक विकेट बढ़ जाता है, वैसी चीज़ें नहीं। स्कोर की बात करूँ, स्कोर आप अंदाज़ा लगा सकते हो, वन सेवेंटी टू होबार्ट ने बनाया, चेज हो गया। वन सिक्सटी टू पर्थ ने बनाया, भाई रेनिगेट से चेज नहीं हो पाया, वो टीम भी वैसी है। और यहाँ पर पर्थ ने दो सौ ग्यारह बनाया, एडलेड ने वन सिक्सटी नाइन पर वो ऑल आउट हो गए, फोर्टीन विकेट पेस के निकले, तेरह विकेट, उसके बाद में आठ विकेट वहाँ पर थे। तो अगर स्कोर की बात करूं 170, 180 कहीं ना कहीं इस सीज़न का यहाँ पर एक एवरेज स्कोर आप मान के चल सकते हो, इतना आज के लिए बन सकता है, चाहे फिर ब्रिस्बेन हीट बैटिंग करे और चाहे फिर यहाँ से पर्थ की टीम आपको बैटिंग करती हुई नजर आए। बाकी पेसर्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्पिनर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। उसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं ब्रिस्बेन हीट की प्लेइंग इलेवन।
अब जितने भी बड़े खिलाड़ी थे, उस्मान ख्वाजा, लबूशन, भाई ये सिर्फ एक मैच के लिए थे, इस वाले मैच में इनमें से कोई भी नहीं खेलने वाला, तो अगर टीम में रख के बैठे हो पहले से तो हटा देना। आ, कोलिन मनरो, जोश ब्राउन वापस से ओपन कर सकते हैं। उसके बाद में मैक्सविनी का वापस नंबर आ जाएगा तीन पर ही। आ, उसके बाद में रेंशो है, Sam Billings, Paul Walter, Michael Neser, Bartlett, Kuhnemann, Swepson और यहाँ से स्पेंसर जॉनसन। सबसे बढ़िया चीज़ क्या है ब्रिस्बेन हीट की तरफ से, ये अपनी बॉलिंग के साथ में कोई छेड़खानी नहीं कर रहे हैं। यहाँ इस ऑर्डर से नीचे ना आपको अभी तक कोई भी प्लेयर चेंज होता हुआ नज़र आया नहीं है। इवन रेंशो भी जब से खेल रहे हैं तब से खेल ही रहे हैं, जब से ये अवेलेबल हुए। उसके बाद में मैक्सविनी, जोश ब्राउन थोड़े चेंज होता रहता है, वो ख्वाजा आए, कभी लबूशन आए, कभी इन्होंने किसी और को खिलाया, तो वो एक चीज़ है। बट ब्रिस्बेन हीट की सबसे बड़ी चीज़ यही है कि अभी तक वो जीत भी रहे इसी वजह से कि वह टीम में कोई चेंज नहीं करते। स्पेशली बॉलिंग में तो अभी तक कोई भी देखने को इनकी तरफ से चेंज मिला ही नहीं है। इवन ये नीसर अभी के लिए परफॉर्म नहीं कर रहा था, बोल सकते हैं ओवर नहीं डलवा रहे थे, तब भी ये नीसर को खिला ही रहे थे। या ऐसा नहीं कि नीसर की तरफ से बहुत कुछ इन्होंने आ, मैं बोल सकता हूँ ओवर काट दिया, बॉलिंग ही नहीं कराई हो, वैसा भी नहीं रहा था। उसको पहला ओवर अपनी नई बॉल के साथ में मिल ही रहा था। अब ब्रिस्बेन हीट की तरफ से इंपॉर्टेंट प्लेयर्स कोलिन मनरो, शुरुआत अच्छी थी टूर्नामेंट की, उसके बाद में बीच में आउट ऑफ फॉर्म हुए, लास्ट टू लास्ट मैच में 56 बनाए थे, पिछले मैच में अगेंस्ट पर्थ ही था मुकाबला और दो रन पर ही आउट हो गए थे। जोश ब्राउन की बात करूं, अभी तक का फॉर्म जोश ब्राउन का भाई ठीक ठाक सा रहा है, उतना कुछ बुरा भी नहीं है बट बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं है। कुछ एक दो मैचेस है जिसमें फोर्टी थ्री थर्टी नाइन बनाए, बाकी मैचेस में वही पंद्रह बीस के तकरीबन ही रन देखने को मिले। मैक्सविनी अच्छा बैटर है, भरोसा कर सकते हो, थोड़ा रिस्क ले सकते हो आज के लिए। वैसे भी पिछले मैच की बदौलत, क्योंकि पिछले मैच में लबूशन और ख्वाजा खेल गए, तो अभी के लिए मैक्सविनी पर कोई ध्यान भी नहीं देने वाला है। और एक चीज़ आज के लिए ये भी है कि टीम कॉम्बिनेशन में जोश ब्राउन को ले आना, आ, लेना या फिर मैक्सविनी को लेना आ, एक बहुत ही मुश्किल काम रहने वाला है। उसके बाद में यहाँ से रेंशो है, ज़्यादा अच्छी फॉर्म रेंशो की रही नहीं है। बाकी बिलिंग्स की बात करें, बिलिंग्स भाई देखो आपको विकेट कीपर में ठीक ठाक पॉइंट्स दे जाता है, फिर चाहे वो बिलिंग्स हो चाहे इंग्लिश हो, अभी के लिए दोनों विकेट कीपर सेफ बनते हैं, तो दोनों में से किसी को भी ले सकते हो या फिर दोनों को भी पिक कर सकते हो। उसके बाद में यहाँ से पोल वोल्टर है, एज एन ऑलराउंडर भाई इंपॉर्टेंट बनता ही बनता है। अभी के लिए तीन मैचेस लगातार हो चुके हैं, दो दो विकेट पोल वोल्टर के साथ में, as a C V C option भी रहेगा। बाकी माइकल नीसर नई बॉल के साथ में डालने वाला है। अब जिसने भी देखो पिछली बार मेरा पिछले मैच में बात सुनी थी यहाँ से पोल सॉरी उसके लिए माइकल नीसर के लिए कि भाई ब्रिस्बेन के ग्राउंड में अच्छा कर सकता है और अभी कप्तान जो है वो उस मैच के लिए ख्वाजा था, तो नीसर का पूरा यहाँ से यूज़ हो सकता है। और वही चीज़ हुई, 64 रन दो विकेट वापस है वो कप्तानी भाई दूसरे के हाथ में आ चुकी है, तो नीसर का मैं बोलूँगा वापस कोई ज़्यादा भरोसा नहीं रहेगा। बट हाँ टू बी सेफ टीम में रख लेना, सी वी सी के लिए उतनी अच्छी चॉइस नहीं है आज के लिए। नेक्स्ट यहाँ से बारलेट अभी के लिए बढ़िया फॉर्म में चल रहा है, बारलेट भी मिस आउट करने के लिए तो बनता ही नहीं है अच्छी फॉर्म में, चाहे वो डेथ हो चाहे फिर वो शुरुआत हो, विकेट अभी के लिए निकाल कर दे ही रहा है। कुनेमन या स्वेप्सन, अब आज के लिए देखो वैसे मैं स्पिन को यहाँ से लेता लेता हूँ इन दोनों में से किसी एक के साथ में, बट इस ग्राउंड पर यार स्पिनर को विकेट मिलते नहीं है उतने, तो यहाँ से आज के लिए इग्नोर कर सकते हो स्पिनर्स को, कुनेमन और स्वेप्सन। अब ऐसा भी नहीं है बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कि यार पहले विकेट कभी गिरे नहीं स्पिन के तो आगे भी नहीं होगा।
किसी भी चीज़, किसी भी मैच में जो है ये चीज़ बदल सकती है, तो इस वजह से क्या कर सकते हो, जीएल की टीम में ट्राई कर लेना। बाकी यहाँ से स्पेंसर जॉनसन अभी के लिए बढ़िया फॉर्म में है, तो भाई पेस बॉलर्स में यहाँ से क्या बोलते हैं, नीसर हो गया, बार्लेट हो गया, स्पेंसर जॉनसन हो गया, तीनों को रख सकते हो ब्रिस्बेन हीट की टीम से। नई बॉल के साथ में कौन डालेगा, नई बॉल के साथ में आपको नीसर डालता हुआ दिखेगा, बार्लेट डालता हुआ दिखेगा पावर प्ले ओवर्स में। नेक्स्ट बात करें इधर से मैक्स ब्रांट है, पियर्सन है और उसके बाद में बकिंघम जो है इनके बेंच प्लेयर रहने वाले हैं आज के लिए। या बोल सकते हो स्कोर में 14 मेंबर का इन्होंने स्कोर अनाउंस किया, जिसमें 11 तो वो और 3 ये हैं, ये नहीं खेलने वाले तो इनको छोड़ देना। बाकी नेक्स्ट बात करते हैं सीधा पर्थ की टीम की। भाई इन्होंने ना कुछ इनकी टीम में चेंज हुए हैं इंजरी की वजह से, वो क्या है कि रिचर्डसन नहीं खेलने वाला है, जय रिचर्डसन इंजरी की वजह से बाहर हो चुका है, तो वो आपको इस मैच में खेलता हुआ नहीं दिखेगा। दूसरा चेंज, जैक क्रोले नहीं है, एस के नाजी आ गया है, अच्छा ही हुआ एटलीस्ट। जैक क्रोले वैसे ही मैं बोलूँगा कि भरोसेमंद नहीं था उतना। बाकी देखो एस के नाजी थोड़ा कंसिस्टेंट रहता है, जब गया था तब भी भाई 25 बना कर गया था। उसके अलावा सैम वाइटमैन अच्छी इनिंग खेली थी एक इकतीस की, उसके बाद में 0, 10 और 16 अभी थोड़ा इंक्रीजिंग ऑर्डर में चल रहा है। होप इस मैच में रन बनाए। जीएल की टीम में ज़रूर रख सकते हो, एसएल के लिए तो भाई उतना अच्छा ऑप्शन नहीं बनता है। ऑलरेडी आपके पास में विकेट कीपर सेक्शन में इंग्लिश रहेगा, सैम बिलिंग्स रहेगा। आ, उसके बाद में एरन हार्डी मस्ट पिक है। अब देखो यहाँ से एक चीज़ हो सकती है, हाँ, क्योंकि जय रिचर्डसन चला गया तो नई बॉल के साथ में बॉलिंग करने वाला कोई रहेगा नहीं बैरनडॉफ के साथ में। तो अब या तो बैरन कहाँ चला गया हमारा बैरनडॉफ, यस बैरनडॉफ और यहाँ से लांस मॉरिस, या तो ये दोनों नई बॉल के साथ में बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। पर अभी पिछले दो मैच में क्या हुआ है कि लांस मॉरिस को बॉलिंग बहुत लास्ट में मिलती है जाके, ठीक है, तो हो सकता है कि बैरनडॉफ और एरन हार्डी आपको पावर प्ले में बॉलिंग करते हुए नजर आ जाए, ठीक है। अब ये चीज़ हो सकती है, या तो बैरनडॉफ और मॉरिस डालेंगे पावर प्ले में, या फिर एरन हार्डी और बैरनडॉफ डालेंगे। उसके बाद में यहाँ से जोश इंग्लिश है, जिसके भाई रन्स आप पिछले चार पांच मैचेस में देख सकते हो, अभी के लिए तो ठीक ठाक दिख रहे हैं, साथ साथ विकेट कीपिंग के फिर वो पॉइंट्स हो जाते हैं, तो ओवरऑल आपको अच्छे पॉइंट्स देकर जाता ही है इंग्लिश। उसके बाद में लोरी इवांस है, ले सकते हो भाई, देखो चेज करते वक्त तो स्पेशली चेज हो या बैटिंग फर्स्ट हो, अभी के लिए लोरी इवांस का परफॉर्मेंस काफ़ी ठीक रहा है और ओपनर्स में इनका विकेट गिरता ही है, तो यहाँ से लोरी इवांस की वो बैटिंग भी आ जाती है पूरी। बाकी उसके बाद में यहाँ से कूपर कोनोली, अब पिछले मैच की तारीफ तो देखो मेरे को खुद की करनी चाहिए, क्यों? क्योंकि देखो कूपर कोनोली को कितने लोगों ने लिया था ये तीन विकेट देखकर पिछले मैच में, जबकि मैंने आपको बोला था कि कूपर कोनोली को बॉलिंग इस वजह से मिली थी क्योंकि लांस मॉरिस इंजर्ड हुआ था और इसको विकेट्स भी वो डेथ में आके फ्री के मिल गए थे। अगले ही मैच में देखो बॉलिंग नहीं कराई और आज के लिए भी वैसा ही होता हुआ आपको दिखेगा। ठीक है, यहाँ से एस्टन एगार, टाई, मैकेंजी, बैरेंडॉफ और मॉरिस, ये पांच प्रॉपर बॉलर हो सकते हैं, छठा बॉलर एरन हार्डी हो सकता है। तो कूपर कोनोली से मोस्ट प्रोबेबली आज के लिए भी बॉलिंग नहीं होने वाली है, तो जीएल में ही रखना है इसको किसी एक टीम में, एसएल के लिए मत जाना। बाकी एस्टन एगार, भाई अभी तक एस्टन एगार ही एक स्पिनर है जिसको विकेट मिले हैं इस ग्राउंड पर, ठीक है, और बाकी एस्टन एगार बैटिंग से भी थोड़े बहुत पॉइंट्स दे सकता है इनकेस अगर आ जाती है तो वो एक एस्टन एगार का फायदा है, बाकी तो कुछ नहीं। टाई यहाँ से इंपॉर्टेंट बनता है, लास्ट मैच पे टाई नहीं खेला तो बहुत कुटाई हुई पूरी टीम की। डेथ में जय रिचर्डसन और यहाँ से बैरनडोफ ने बहुत जम के रन लुटाए थे, जिस वजह से नीसर भी सिक्सटी फोर पर पहुंच गया था। बाकी टाई की फॉर्म ठीक रही है सीजन, पिछले दो मैच जरूर विकेट लेस है। हामिश मैकेंजी ज़्यादा कुछ काम लगता नहीं है। आ, पहला मैच जो खेला था दो विकेट थे, उसके बाद के दोनों मैचेस विकेट लेस है। बैरनडॉर्फ नई बॉल के साथ में विकेट्स निकाल सकता है क्योंकि ब्रिस्बेन हीट की अच्छी पार्टनरशिप तो होती नहीं है शुरुआती ओवर्स में, वो एक ना एक विकेट गंवाते ही है पावर प्ले में। तो यहाँ से बैरनडॉर्फ हो, मॉरिस हो या हार्डी हो, किसी ना किसी को वो एक विकेट मिलने वाला है। बाकी इंपॉर्टेंट यहाँ से बनते हैं, देखो पेस बॉलर्स में बैरनडॉर्फ और यहाँ से मॉरिस और एरन हार्डी ऐसे ऑलराउंडर हम रखेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं भाई इधर से इनके बेंच प्लेयर में निक हॉप्सन है, सैम फेनिंग है जिसके नाम दो टी ट्वेंटी इनिंग है एटी फोर ट्वेंटी सेवन की। Cam Gannon right arm pacer, wickets वगैरह है कैम गैनन के नाम भी, बीच बीच में बहुत अच्छे निकाल रखे हैं। बाकी तो एक और विकेटलेस है। मैथ्यू कैली अगर खेलता है तो मैं ज़रूर पिक करूंगा मैथ्यू कैली को। इस ग्राउंड पर रिकॉर्ड भी अच्छा है, अगेंस्ट ब्रिस्बेन हीट भी रिकॉर्ड अच्छा है, उसके अलावा बॉलर भी है बढ़िया है और मैथ्यू कैली नई बॉल के साथ में डालता है, ठीक है। तो अगर भाई मैकेंजी की जगह पर आपको मैथ्यू कैली खेलता हुआ दिखे तो फिर भूल जाओ बैरन क्या बोलते हैं एरन हार्डी और लांस मॉरिस को, फिर आपको बैरनडॉर्फ और मैथ्यू कैली नई बॉल के साथ में डालते हुए दिखेंगे इनकेस अगर कैली खेला तो। हाँ, और इस वेन्यू पर कितने मैचेस है तो भाई जैसा मैं बोलता हूँ कि Perth स्कॉचर अपने ग्राउंड पर भाई शेर है बिल्कुल, बत्तीस मैचेस में उन्होंने बाईस जीते, दस हारे हैं। पिछला मैच भी वो अपने इस ग्राउंड पर जीत कर आए, होम ग्राउंड पर, पिछला तो वरना हारे हैं ब्रिस्बेन हीट के सामने। और हीट का रिकॉर्ड इस ग्राउंड पर ख़राब है, बट हीट इस बार वो टीम है जो सारे रिकॉर्ड्स को बदल आ, बदल रही है कहीं ना कहीं, हर बार हर जगह वो जीतते हुए आ रहे हैं, कहीं उनका रिकॉर्ड ख़राब हो या ना हो। बाकी एरन हार्डी के नाम है इस ग्राउंड पर फोर्टीन मैच में four ninety seven run, forty five के एवरेज के साथ में। इंग्लिश चौबीस मैच में पाँच सौ सत्तावन रन है, छब्बीस का एवरेज है। कोलिन मनरो ने पाँच मैच में बनाए हैं दो सौ प्रॉपर चालीस के एवरेज के साथ में। लोरी इवांस के नाम आ चुके हैं भाई तीन मैच में एक सौ बयालीस रन, सैम वाइटमैन चार मैच में एक सौ पच्चीस और सैम बिलिंग्स ने भी तीन मैच में बनाए हैं एक सौ ग्यारह। तो यहाँ से बिलिंग्स हुआ, इवांस हुआ, मुनरो हुआ, इंग्लिश हुआ, एरन हार्डी हुआ, सबका परफॉर्मेंस ठीक देखने को मिलता है, इसका नहीं। एरन हार्डी, मुनरो, इवांस और बिलिंग्स का, एंड इंक्लूडिंग वाइट भी कर सकते हो, चार मैच में एक सौ पच्चीस रन बुरे नहीं है। नेक्स्ट बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो उसमें तो भाई जाने माने नाम सारे टाई है यहाँ से चौबीस मैच में चालीस विकेट, बैरनडॉर्फ है बाईस मैच में अट्ठाईस विकेट्स के साथ में। कैली के भी देखो सत्रह मैच में तेईस विकेट है, इस वेन्यू पर भी कैली अच्छा करता है। लांस मॉरिस के छः मैच में बारह विकेट्स हो चुके हैं। एस्टन एगार ने पंद्रह मैच में बारह विकेट निकाले। इवन अगर आप एवरेज स्ट्राइक रेट देखोगे एस्टन एगार का साढ़े बत्तीस का तकरीबन एवरेज है और यहाँ से छब्बीस का स्ट्राइक रेट है, जो कि टी ट्वेंटी में अच्छा कंसिडर नहीं किया जाता है। एरन हार्डी के नाम नौ मैच में नौ विकेट्स है। वहीं पर अगर हम हेड टू हेड की बात करें तो ब्रिस्बेन हीट यहाँ से सॉरी आगे नहीं है, ये थोड़ा सा उल्टा हो गया तो तुम इसको यहाँ कर लो और इसको यहाँ कर लो, ठीक है। तो ब्रिस्बेन हीट ने जीते हैं भाई आठ मैचेस और Perth स्कॉचर ने जीते हैं फोर्टीन मैचेस बाईस में से। पर्थ आगे निकल कर आती है, बट पिछला मैच ब्रिस्बेन ने जो बढ़िया तरीके से जीता है यहाँ से अगेंस्ट स्कॉचर्स। बट हाँ, ये मैच ध्यान रखना होगा हीट को भी कि भाई पर्थ के होम ग्राउंड पर है और पर्थ इतनी आसानी से जीतने नहीं देती उनके होम ग्राउंड पर। बाकी इंग्लिश है ग्यारह मैच में दो सौ अड़तालीस रन, जो ज़्यादा अच्छे नहीं कंसिडर किए जा सकते। मैक्स ब्रांड के भी ग्यारह मैच में दो सौ चौबीस है, जेम्स पियर्सन तो बहुत ही ज़्यादा ख़राब, एरन हार्डी सात मैच में एक सौ पचहत्तर ही इसके तरफ से देखने को मिलते हैं। तो किसी का भी हेड टू हेड में उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है, बैटिंग से, बॉलिंग से ज़रूर है। बॉलिंग से आपको बेरेंडॉफ देखने को मिलता है पंद्रह मैच में पच्चीस विकेट, एंड्रू टाई देखने को मिलता है डेथ में अच्छे विकेट्स है, पंद्रह मैच में तेईस विकेट है टोटल। मैथ्यू कैली छः मैच में फोर्टीन विकेट्स है कैली के नाम अगेंस्ट यहाँ से हीट। स्वेप्सन की बात करूँ आठ मैच में दस विकेट, एस्टन एगार का परफॉर्मेंस यहाँ भी थोड़ा सा पीछे ही है, दस मैच में सात विकेट है। यहाँ तो जो स्ट्राइक रेट है वो उससे भी ज़्यादा है, वेन्यू से भी ज़्यादा है। वेन्यू पर छब्बीस का था, यहाँ हेड टू हेड में बत्तीस का स्ट्राइक रेट है। कुनेमन के सात मैच में सात विकेट और बार्लेट के हैं छः मैच में पाँच। वहीं पर अगर हम हेड टू हेड की तरफ जाते हैं तो लोरी इवांस पोल वोल्टर के अगेंस्ट में तीन बार आउट हो चुका है। इंग्लिश जो है वो कुनेमन के अगेंस्ट में इकतीस बॉल में दो बार आउट हुआ है। Max Brand against Matthew Kelly बारह बॉल में चार बार विकेट गंवाई है और बैरेंडॉफ के अगेंस्ट में भी तीन बार आउट हुआ है। तो मैक्स ब्रांड तो अगर खेल ले आ, है नहीं चांसेस है मैक्स ब्रांड के एक दो परसेंट है, बट हाँ इनकेस अगर खेल जाता है तो कैली और बैरेंडॉफ यहाँ से जल्दी आउट कर सकते हैं ब्रांड को। बाकी Sam Billings against Andrew Tye यहाँ से बाईस बॉल में दो बार आउट हो चुका है। देखो टीम की बात करें, टीम में हमने इंग्लिश को रखा है, सैम बिलिंग्स को लेने की जगह नहीं बनी, अदरवाइज मैं उसको भी पिक करने वाला था। बाकी कॉलिन मनरो, लोरी इवांस, उसके बाद Michael Neser, Paul Walter, Aaron Hardie, Ashton Agar. Agar की जगह पर आप बिल्कुल मैं बोलूँगा यहाँ से मैक्सविनी को पिक कर सकते हो, सॉरी ऑलराउंडर सेक्शन में जहाँ तक मेरे को याद है मैक्सविनी, तो मैक्सविनी के साथ में आप जा सकते हो। आ, क्योंकि हमने आ, मैं बोलूँगा थोड़ा कम ध्यान दिया ब्रिस्बेन हीट की बैटिंग पे, हमने नीसर को रखा जो नीचे आने वाला है, वोल्टर को रखा वो भी डाउन the order आता है, बीच में बच गया मुनरो, ठीक है, तो मुनरो सॉरी ओपन करने तो मुनरो को लिया। बाकी अपन ने जोश ब्राउन हुआ, यहाँ से रेंशो हुआ, यहाँ से मैक्सविनी हुआ, तीनों को मिस किया, तो वो एक रिस्क है। तो तीनों में से भाई किसी एक को तो आप ले सकते हो एगार की जगह पर। बाकी बैरेंडॉफ और टाई हो गए, बार्लेट और यहाँ से स्पेंसर जॉनसन हो गए। देखोगे तो स्पिनर सिर्फ एक है, उसको भी चेंज कर सकते हो, अदरवाइज सारे पेसर्स को ही रखा है इस मैच में। कैप्टन एंड एरन हार्डी जो सबसे सेफ बनता है, वाइस कैप्टन पोल वोल्टर जो सबसे सेफ बनता है। बाकी ऑप्शन आपके पास में निसर का भी रहने वाला है और ऑप्शन आपके पास में यहाँ से टाई और बैरेंडॉफ का भी रहने वाला है। तो ये जाती है अभी के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है तो देख लो, चेक कर लो, नहीं किया तो अभी करो। एंड साथ साथ Telegram Channel भी जरूर ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। बाकी ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।